हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है दीपक और आप देख रहे हैं Deepak Medicare. आप लोगों का फिर से स्वागत है हमारी एक नई वीडियो में। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि गले में इन्फेक्शन या गले में दर्द, कुछ अटका अटका सा लगना, टॉन्सिल या टॉन्सिलाइटिस की परेशानी आपको है तो ये वीडियो में पूरा इलाज बताऊंगा मैं आपको, और ये किस वजह से होता है और क्या क्या परेशानी हो सकती है। तो पूरी वीडियो आप एंड तक देखना, और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और आपके कुछ सवाल हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो जिन लोगों को नहीं पता है टॉन्सिल क्या है, गले में टॉन्सिल होने से क्या होता है, तो मैं बता दूं, यह गले के दोनों तरफ होता है। टॉन्सिल का प्रमुख काम बाहरी संक्रमण से शरीर की रक्षा करना होता है। आसान शब्दों में कहे तो टॉन्सिल जीवाणुओं को शरीर में प्रवेश करने से रोकता है। इसमें किसी भी प्रकार के इन्फेक्शन होने से टॉन्सिल बढ़ने लगता है, जिससे हमारे गले में हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है। तो अब मैं आपको बताऊंगा कि अगर किसी व्यक्ति को टॉन्सिल हो जाए तो टॉन्सिल कितने दिन में ठीक हो जाते हैं। आमतौर पर टॉन्सिल्स में हुआ इन्फेक्शन अपने आप ठीक होने लगता है, लेकिन अगर दर्द व अन्य लक्षण तीन दिन से ज़्यादा बने रहें तो बेहतर होगा कि आप तुरंत डॉक्टर को दिखाएं। ऐसा नहीं करने पर टॉन्सिलाइटिस से होने वाली परेशानी बढ़ने के साथ ही इन्फेक्शन भी बढ़ जाएगा, जिससे आपके गले में और भी ज़्यादा परेशानी और भी ज़्यादा समस्या होने लगेगी। तो अगर गले में इन्फेक्शन या किसी को टॉन्सिलाइटिस की परेशानी है तो उसके क्या लक्षण हो सकते हैं? गले में दर्द और खराश, खान पान की चीज़ों को निगलने में कठिनाई और दर्द हो सकता है, टॉन्सिल में दर्द और सूजन, आवाज़ का बदलना, कुछ मामलों में बुखार और खांसी भी आती है, गले का सूखना, जबड़े और गर्दन में दर्द, सिर में दर्द, साथ ही साथ मुंह से बदबू आना और गला सूजा रहना, ये ऐसे कुछ सामान्य लक्षण हैं जो आपको गले के इन्फेक्शन टॉन्सिलाइटिस होने पर आपको दिखाई देते हैं अपने शरीर पर। और ये परेशानी बच्चों के साथ साथ एड-, एडल्ट में, बूढ़ों में, किसी में भी हो सकती है। इसकी कोई सीमा वगैरह नहीं है, ये किसी भी उम्र में, किसी भी एज में, किसी भी इंसान को हो सकती है। और इससे बहुत भी ज़्यादा परेशानी, दर्द वगैरह होता है। और आमतौर पर ये ऐसी समस्या विंटर के टाइम ज़्यादा होती है, यानी कि ठंडों में ज़्यादा होती है ऐसी समस्याएं। गले में आपको कुछ भी निगलने में परेशानी होगी, गले में कुछ अटका अटका से महसूस होगा। तो आज हम उसके बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो इसका मैं ट्रीटमेंट बताने जा रहा हूँ आपको कि अगर आपको ऐसी कुछ समस्या है तो आप इसमें क्या ट्रीटमेंट ले सकते हैं जिससे आपको आराम मिले। तो हमारी पहली दवाई है अजिथ्रोमाइसिन 500 सौ एम जी। ये दवाई आपको रात को सोने से पहले एक गोली लेनी है, खाना खाने के बाद पानी से। ये दवाई अजी लाइफ 500 सौ एम जी के नाम से है। आप इस नाम से अगर आपको ना मिले तो आप किसी दूसरे नाम से भी ले सकते हैं, पर सॉल्ट यही होना चाहिए, अजिथ्रोमाइसिन। और ये आपको रात को सोने से पहले एक गोली लेनी है। और अगर ये एक एंटीबायोटिक दवा है जो हमारे गले में थ्रोट इन्फेक्शन में काम करती है बहुत अच्छा। आपको एक यही एंटीबायोटिक लेनी होगी, दूसरी एंटीबायोटिक आप ना लें।
और आप एक पैरासीटामोल टैबलेट ले लें। दूसरी दवाई पैरासीटामोल है, जो आपके गले में दर्द वगैरह, चुभन वगैरह होती है, उसमें बहुत ज़्यादा आराम देगी। आप कोई ज़्यादा हैवी पेन किलर ना लें, पैरासीटामोल काफ़ी है, क्योंकि कभी कभार थ्रोट इन्फेक्शन में हमें बुखार वगैरह भी आ जाता है, तो उसमें ये पैरासीटामोल काफ़ी है। पाँच सौ एम जी सुबह शाम खाना खाने के बाद पानी से। आप कोई सा एक माउथ वॉश ले लें, डिटॉल का ले लें, चाहे किसी और का ले लें। आपको दस एम एल और एक कप पानी में डाल करके गरारे करना है। आपको ऐसा दिन में चार से पाँच बार करना है और आपको गरारे करते रहना है। आप बहुत से लोग ऐसा होते हैं पाँच से छः दिन गरारे करते हैं, उसके बाद गरारे करना बंद कर देते हैं और वो इन्फेक्शन फिर से दोबारा हो जाता है। आपको गरारे करना बंद नहीं करना है। और आपको एक मल्टीविटामिन टैबलेट लेनी है। आप चाहें तो दूसरी कोई मल्टीविटामिन टैबलेट भी ले सकते हैं, कोई सी भी। और आपको ये टैबलेट दिन में दो बार लेनी है खाना खाने के बाद पानी से। और आपको ये एक मल्टीविटामिन टैबलेट है जो हमारे गले में होने वाले इन्फेक्शन को जल्दी ठीक करने में मदद करती है। और आप एक डी एस आर ले लें, कोई सा भी ले सकते हैं आप मार्केट से। ये आपको सुबह खाली पेट लेना है पानी से, उसके एक घंटे या आधा घंटे बाद कुछ खाना है। ये एक गैस का कैप्सूल है और उल्टी वगैरह होने का, जिससे कभी कभार ऐसा होता है कि हमारे पेट से ही कुछ समस्या हो जाती है जिससे हमें गले में चुभन या इन्फेक्शन वगैरह होने लगता है, तो ये उसको ठीक करेगा। तो आपको ये टेबलेट लेनी है, सॉरी कैप्सूल, सुबह खाली पेट लेना है आपको ये, उसके आधे एक घंटे बाद कुछ खाना है। और साथ ही साथ आपको कुछ परहेज़ भी करना पड़ेगा, जैसे कि आपको मार्केट का कुछ भी तला भुना नहीं खाना है, जंक जंक फूड वगैरह नहीं खाना है, और आपको सादा खाना, हल्का खाना खाना है, और आप पानी ज़्यादा से ज़्यादा पिएँ। आपको चाय नहीं पीनी है बिल्कुल। और अगर आप सिगरेट पीते हैं तो आप सिगरेट पीना बिल्कुल बंद कर दें, क्योंकि अगर आप सिगरेट पीते रहेंगे तो इससे आपको परेशानी और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। और अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। और अगर आपके कुछ सवाल हैं तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ भी सकते हैं, मैं उसके जवाब ज़रूर दूंगा। तो थैंक यू वेरी मच.